नमस्ते जी, मैं BTGore और BTGore यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, BTGore यूट्यूब चैनल पे अभी तक 700 से ज़्यादा वीडियो अपलोड किए हुए हैं अलग-अलग क्रॉप के, जिसके अंदर पोमोग्रेनेट है, जिसके अंदर प्याज है, सोयाबीन है, जिंजर है, और जो भी हम हमारे खेत में करते हैं वो प्रैक्टिकली वीडियो बना के जो मैं बोलता हूँ उसका आपको बिल्कुल क्लैरिटी आना चाहिए, ऐसे वीडियो पूरे के पूरे बनाए हुए हैं। कोई गूगल से नॉलेज लेके नहीं किया है, जो भी प्रैक्टिकली किया है 2019 से ये यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड किया हुआ है। और इसीलिए तो एक lakh eighty two thousand, one lakh eighty two thousand लोगों ने सब्सक्राइब किया है ये चैनल को। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करिए। अभी आज का जो वीडियो है वो है सीडलिंग तैयार करना प्याज का, मतलब सीड की बुआई करना और बढ़िया क्वालिटी का सीडलिंग तैयार करना। मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आपको प्याज का यील्ड ज़्यादा लेना है तो सीडलिंग के ऊपर ध्यान दीजिए, उसकी साइज, उसके पत्तों का क्वालिटी और डिजीज फ्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर सीडलिंग ही अगर आपका डिजीज्ड है तो क्या वो ओनियन डिजीज फ्री हो सकता है? हो भी सकता है हार्वेस्टिंग तक, लेकिन जो समर का प्याज होता है ये हम रखते हैं दिवाली तक। हार्वेस्टिंग होती है अप्रैल मई में और प्याज हम बेचते हैं सितंबर अक्टूबर में, तब जाके हमें रेट मिलते हैं। और मैं हमेशा बोलता हूँ 8 अगस्त से पहले तो आपको प्याज हर साल बेचना ही नहीं है, उसके बाद डेफिनेटली रेट बढ़ते हैं, तब तक आपको उसको रखना है। तो अभी आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि मैं टोटल 14-15 टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं। क्योंकि सीडलिंग अच्छा आना चाहिए, मोटा आना चाहिए, जब भी लगाएंगे तो 100 ग्राम प्लस का ही आपका प्याज बनना चाहिए। इसके लिए जो भी टिप्स है वो टोटल 14-15 टिप्स के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूं। तो वीडियो लंबा रहेगा, टाइम निकाल के बैठी है, पेन और कागज लेके बैठी है, और जो भी मैं बोल रहा हूं वो पूरा नोट करके हर साल आपको प्याज का सीडलिंग तैयार करने का यही मेथड इस्तेमाल करना है।
जो भी सक्सेसफुल ओनियन के किसान हैं, जो 20 टन, 22 टन, 25 टन, लास्ट ईयर हमने तो 28 टन लिया था और अभी टारगेटेड यील्ड हमारा है 30 टन इस साल का। जो भी चीज़ों को इनकारपोरेट करना है और जो भी चीज़ों को निकालना है वो हम करने वाले हैं। और ये पूरा ये जो अपना प्लेलिस्ट है BTGore यूट्यूब चैनल के ऊपर, इसमें आपको एक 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 वीडियो आता रहेगा। जो भी हम करेंगे उसका शूट करेंगे और आपको भेजेंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर आप वीडियो लेट डालते हैं। हम सिर्फ थ्योरेटिकल वीडियो आपको जून के महीने में नहीं देंगे कि आपको अक्टूबर में सीडलिंग कैसे डालना है। हम डालेंगे, वो शूट करेंगे। किसी किसान ने अगर इससे पहले सीडलिंग डाला है तो उनके लिए ये नहीं रहेगा वीडियो, लेकिन नेक्स्ट ईयर अगर वो किसान वापस प्याज की खेती करने वाला है तो उन्होंने ये वीडियो सेव करके रखना है और नेक्स्ट ईयर देख लीजिए। कुछ चीजें बदलेगी लेकिन बहुत सारी चीजें यही हमें करना पड़ेगा। तो अभी क्वालिटी सीडलिंग बनाना, जो भी मराठी में जिसे रोप बोलते हैं, उड़े बोलते हैं, जो हम प्याज निकालने के लिए, प्याज बनाने के लिए खेत में जाके लगाते हैं, वो कैसे बनाना है, उसकी क्वालिटी बढ़िया कैसे रहनी चाहिए ताकि हमें साइज बढ़िया रहेगी उसकी और अच्छा कीपिंग क्वालिटी भी मिलेगा, स्टोरेज में हम ज़्यादा दिन तक उसको रख सकते हैं। इसके बारे में आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा। तो चलिए वीडियो अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जहां पे भी आपको सीडलिंग डालना है, बोना है, वो मिट्टी आपकी लूज होनी चाहिए। जहां पे कपासी होती है, जिसे कॉटन बोलते हैं, कपास, और वो खेत तुरंत निकाल के तैयार करके मॉइस्चर है और ब्लैक मिट्टी है, और वहां पे अगर प्लाऊ चलाया या तिफन चलाया या रोटावेटर चलाया तो निकलने वाले जो भी मिट्टी के पार्टिकल है वो बड़े रहेंगे, जिसे ढेकड़ बोलते हैं, ढेले बोलते हैं। और ये नहीं चाहिए सीडलिंग डालने के लिए, क्योंकि ये जो ओनियन का सीड होता है ना, इतना छोटा होता है, उसके ऊपर अगर कोई एक मिट्टी का लड्डू अगर जाके पड़ेगा, ढेला अगर जाके पड़ेगा, तो वो बेचारा उधर ही मर जाएगा, वो जर्मिनेट नहीं होगा।
और कहा कहा तो 50 परसेंट, अच्छी तरह से सुनिए, 50 परसेंट सीड्स आपका वेस्टेज होता है इस कारण। आज के तारीख में 2000 से लेके 3000 अलग-अलग कंपनी के ब्रांड के हिसाब से सीड्स का रेट है, और जहां पे मैक्सिमम 2 केजी में आपका एक एकड़ लगना चाहिए, वहां पे चार चार पांच पांच केजी हम सीड डाल रहे हैं। बहुत सारी एरिया में पायली बोलते हैं, एक पायली मतलब साढ़े तीन किलो के आसपास होता है, तो साढ़े तीन के जी एक एकड़ के लिए लगेगा। ये माइंडसेट हमारे किसानों ने किया है, लेकिन इसके ऊपर कभी सोचा नहीं कि जर्मिनेशन परसेंटेज मुझे कैसे इंप्रूव करना है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि जितना बड़ा ढेले अगर आपके मिट्टी में रहेंगे उतना जर्मिनेशन आपका कम होगा। इसीलिए मिट्टी इतनी स्मूथ कर लीजिए, इतनी बारीक कर लीजिए कि एक भी आपका मिट्टी का ढेला नहीं रहना चाहिए, ढेकल नहीं रहना चाहिए। अभी कभी-कभी इसमें क्या कर सकते हैं अपन, स्प्रिंकलर चला दीजिए पहले, और स्प्रिंकलर चला के वो मिट्टी थोड़ी सी भूरी भूरी हो जाएगी, वापस एक बार रोटावेटर चला दीजिए और फिर आप करिए, आपका जर्मिनेशन परसेंटेज बढ़ेगा। रोटावेटर चलाने के बाद आपको जर्मिनेशन, मैं हमेशा बोलता हूं कि पहले आप जो भी स्प्रिंकलर चलाना है चला लीजिए, उसके बाद जो भी बेसल डोज डालना है, केमिकल का हो या उसके साथ में अपन Kuber Gold लेते हैं, तो मैं हमेशा बोलता हूं कि एक एकड़ क्षेत्र में अगर आपको सीडलिंग डालना है, ये कंफ्यूजन नहीं करना कि एक एकड़ का सीडलिंग तैयार करने के लिए जगह नहीं बोल रहा हूं मैं, एक एकड़ के क्षेत्र में आपको सीड्स डालना है तो उसमें आपको एक bag YaraMila Complex डालना है 25 किलो, सिर्फ 25 किलो, चार bag Green Harvest Special या फिर Orgostrong ये डालना है, और उसके साथ में आपको डालना है Kuber Gold 25 kilo. Kuber Gold की एक Bag आती है, जर्मिनेशन फास्ट करता है, रूट डेवलपमेंट प्रॉपर करता है और मोटाई बढ़ाता है, तो वो आपको डालना है। जो वैम और बायो फर्टिलाइजर हम फिशपा कंपनी के हैं वो यहाँ पे नहीं डालेंगे, वो डालेंगे ट्रांसप्लांटिंग के बाद, ट्रांसप्लांटिंग के बाद, क्योंकि उसको जर्मिनेट होने में, उसको जमीन में स्प्रेड होने में टाइम लगेगा और ये हम 45 डेज में तो उसको उखाड़ने वाले हैं। तो इसीलिए यहाँ पे केमिकल डालेंगे, ऑर्गेनिक डालेंगे और जो भी रूट डेवलपमेंट के लिए प्रॉपर आपको Kuber Gold चाहिए वो वहीं पे 25 किलो एक एकड़ के क्षेत्र में डालेंगे। फिर आप रोटावेटर करिए ताकि ये पूरे मिट्टी में जो है, ये पूरे मिट्टी में आपका मिक्स हो जाएगा। तो मिट्टी भी आपकी लूज हो गई, सॉफ्ट हो गई, सीडलिंग आपका हर एक जर्मिनेट होगा। तो वो हिसाब से एक चीज मैं आपको बता देता हूं, थोड़ा सा कैलकुलेशन बता देता हूं। एक केजी सीड में तीन लाख सीड्स होते हैं, थ्री लाख, और हमें एक एकड़ में ढाई से लेके पौने तीन लाख आपका सीडलिंग लगाना है। अगर उसमें से दो लाख भी आपके ओनियन बन गए और हंड्रेड ग्राम का एक ओनियन बन गया तो बीस टन तो ऐसे निकल जाता है। हाँ, गिन चुका हूं। आप बोलेंगे कि सही में तीन लाख होते क्या? गिनिए, आपको पता चल जाएगा। तो आपको वो हिसाब से प्लान करना है कि एक भी सीड मेरा, अभी कोई भी कंपनी का जब आप सीडलिंग लेंगे तो उसके ऊपर लिखा रहता है कि सेवेंटी परसेंट अच्छी कंपनी है तो एटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट जर्मिनेशन आपको देगी, लेकिन गवर्नमेंट के रूल से उनको लिखना पड़ता है कि सेवेंटी परसेंट जर्मिनेशन अपने यहाँ पे आपको सीड का मिलेगा। तो सेवेंटी परसेंट जर्मिनेशन भी अगर आप पकड़ेंगे तो एक केजी में आपका लगभग दो लाख दस हजार के आसपास सीडलिंग आपको मिलेगा। तो ये जो तीन तीन चार चार किलो डाल रहे हैं, ये क्यों डाल रहे हैं? और मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको सीड ट्रीटमेंट करना है। पहला वीडियो आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो सीड ट्रीटमेंट के ऊपर मैंने बायोलॉजिकल सीड ट्रीटमेंट कैसे होनी चाहिए और रीस्टार्टर मैंने वहां पे बोला है कि जर्मिनेशन आपका ज्यादा करके देगा, लेकिन उसके ऊपर अगर मिट्टी बहुत ज्यादा पड़ी है तो जर्मिनेशन नहीं होगा, बहुत ही स्मॉल सीड होता है। तो इसीलिए आपको वो वीडियो जाके देखना है कि सीड ट्रीटमेंट कैसे करना है। ऊपर जो आई बटन है वहीं पे आपको कार्ड में दिख रहा है, या जाइए आप वहीं पे आपके डिस्क्रिप्शन में वहीं पे आपको लिंक मिलेगी, या जो प्लेलिस्ट है अपना ओनियन का 2024 का, उसमें ये वीडियो आपको मिलेगा, तो वो वीडियो आपको देखना है। तो अभी ये वीडियो में सबसे पहला पॉइंट मैंने आपको क्या दिया है कि आपको मिट्टी लूज करना है। देन अगर जरूरत है तो दो नंबर का पॉइंट मैंने क्या बोला, स्प्रिंकलर चला के मिट्टी लूज करना है। तीन नंबर का पॉइंट मैंने आपको क्या दिया कि आपको बेसल डोज डालना है। चार नंबर का पॉइंट मैंने क्या किया कि आपको रोटावेटर चलाना है। और फिर गुड क्वालिटी सीड्स मैंने बोला कि 70 परसेंट जर्मिनेशन जहाँ पे है वो सीड आपका अच्छा होता है। और फिर मैंने नेक्स्ट पॉइंट आपको दिया कि छह नंबर का कि आपको सीड ट्रीटमेंट करना है, जो सीड ट्रीटमेंट का वीडियो ऑलरेडी मैंने दे दिया है। अभी आपका सीड तैयार हुआ है, अभी ये सीड आपको बोना है। तो सीड बोने के लिए जो राजगुरु नगर में पूना के नजदीक ओनियन और गार्लिक रिसर्च सेंटर है सेंट्रल गवर्नमेंट का, उनकी एक मेथड है कि आपको लाइन में सीड डालना है। आप वो लाइन, जैसे लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो डाला था उज्जवल मेथड ऑफ सीड बन डालने का। उज्जवल कौन है? उज्जवल जाधव करके मेरे एक किसान हैं, मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो बहुत ही अच्छी ओनियन की फार्मिंग करते हैं। और जो अभी स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा है, ये एक सीधा सिंपल उन्होंने घर पे तैयार किया हुआ एक इंस्ट्रूमेंट है, जिससे से आप उसको खींचेंगे तो लाइन करेगा और फिर आप जो भी कोई सीड डालने वाला है उसी से सिर्फ सीड आपको डालना है, रो में डालना है, सीड रो में डालना है। रो में डालने से आपको फायदा क्या होता है? रो में डालने से फायदा होता है, अगर आपको ड्रेंचिंग करना है, ड्रेंचिंग करना है तो आप अच्छी तरह से ड्रेंचिंग कर सकते हैं। जब आपको उखाड़ना है लगाने के लिए, जब आप उखाड़ेंगे ट्रांसप्लांटिंग करने के लिए, तो ये इजीली आपका निकल जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर कोई वीड्स वहीं पे आता है तो वो वीड्स निकालने में भी थोड़ी सी आसानी होती है। लगभग दो जो रो होती है उसके अंदर साढ़े पांच इंच का डिस्टेंस होना चाहिए, लेकिन वो जो आपका एक इंच का पट्टी होता है उसी से बराबर एक इंच में आपका सीड पड़ता है। मतलब एक इंच चला गया तो चार इंच ही आपका बचेगा। आपको लगता है शुरू शुरू में अरे यार मैंने बहुत ज्यादा जगह खुली रखी है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, उतना चाहिए। विल्टिंग बहुत आ रही है, नेक्स्ट जो वीडियो आएगा मेरा विल्टिंग के ऊपर वो जरूर देख लेना आप। इतने सारे किसान फोन कर रहे हैं कि सर विल्टिंग बहुत आ रही है, वो स्प्रिंग वाला जो डिजीज है वो भी आ रहा है, तो ड्रेंचिंग करना पड़ेगा। और अगर आपने ऐसे जो अपनी ट्रेडिशनल मेथड है डालने की, उसी से अगर डाला होगा तो वहीं पे रो वगैरह नहीं है, आपको ड्रेंचिंग करने के लिए आसानी नहीं होगी। तो ये रॉन्ग प्रैक्टिस है, ये रॉन्ग प्रैक्टिस है जो हाथ से हम डालते हैं, क्योंकि कहाँ पे भी वो सीड पड़ेगा और अगर वो डालने वाला अगर कुछ गलत करता है तो वो थोड़ा सा ज्यादा जगह पे कम सीड डालेगा या फिर कम ज्यादा सीड कम जगह में डालेगा, तो करपा हम जिसे बोलते हैं, ब्लाइट हम जिसे बोलते हैं, जब फॉग आता है या जब ड्यू ज्यादा पड़ता है तो ऊपर से वो जो पत्ते हैं ओनियन सीड के, सीडलिंग के, तो वो पूरे के पूरे जलना चालू हो जाता है। तो ये नहीं होना चाहिए। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट है लाइन में सीडिंग करिए, लाइन खींच के करिए। अभी लोग बोलेंगे कि सर देखिए ये इतना मैन्युअली करना बहुत ही इम्पॉसिबल है, तो फिर थोड़ा सा मैकेनाइजेशन की तरफ जाना पड़ेगा। इस बार मैंने एसपी एग्रो का जो सीड ड्रिलर है उसका इस्तेमाल किया और ये तीन वर्जन में आता है, इसके तीन वेरिएंट है। एक है आप जो भी ह्यूमन बीइंग है उन्हीं से खींचना है, बहुत ही आसान होता है। दूसरा जो है वो जो बैल अपने पास होते हैं उसी से खींचना है। और तीसरा जो होता है वो ट्रैक्टर माउंटेड, ट्रैक्टर के पीछे लगा देना और ट्रैक्टर से आप सीड डाल देना। लेकिन मैं एक चीज आपको बताऊं, एक एकड़ का सीड तैयार करने के लिए आपको चार गुंठा चाहिए। चार गुंठा, एक एकड़ का सीडलिंग अगर आपको तैयार करना है तो चार गुंठे का क्षेत्र चाहिए। चार मैक्सिमम ले लीजिए पांच गुंठा। ये कब होता है? अगर आपने सीजन के शुरुआत में अगर सीड बुआई करना है तो आप थोड़ा सा आ, कम एरिया में ज्यादा सीड डाल दीजिए, चलेगा। लेकिन अगर आपको ऐसे अभी पकड़ लीजिए कि अक्टूबर एंड आ रहा है और कोई बारिश की वजह से या बहुत ज्यादा सीड मैंने डाला था लेकिन वो खराब हो चुका है, मुझे वापस दोबारा अभी सीड बोना है, सीड डालना है सीडलिंग तैयार करने के लिए, तो ये कंडीशन में होता क्या है कि जितना आप लेट जाओगे ज्यादा एरिया में, मतलब पांच गुंठा में आप दो केजी डाल दीजिए, अर्ली स्टेज में चार गुंठा में दो केजी डाल दीजिए। ये क्यों? जितना आप लेट डालोगे उतना आपको सीडलिंग कम दिनों में तैयार होना चाहिए। फिर कम दिनों में अगर तैयार करना है तो ये कैसे? तो आपका जितना उसको स्पेस ज्यादा मिलेगा, जल्दी उसका जो गांठ बोलते हैं अपन, लगाने के लिए 45 डेज में ही आपका सीडलिंग तैयार होगा। मैंने थर्टीएथ डे पे और फोर्टियथ डे पे Spray बोले हुए हैं, जिसके अंदर सिलिकॉन है और एक बोराटेक करके प्रोडक्ट। और सिलिकॉन के बारे में मैं हमेशा बोलता हूं कि थर्टीएथ डे पे आपका पहला सिलिकॉन का Spray जाएगा, वो हाइट नहीं बढ़ाएगा, वो नाइट्रोजन को कंज्यूम कर लेगा और उसकी मोटाई बढ़ाएगा, लगाने के लिए आपका सीडलिंग जल्दी आएगा। और सिलिकॉन लेते समय मैं हमेशा आपको बोलता हूं, जो Silamol ब्रांड है।
जो रोम टेक्नोलॉजीज करके कंपनी है बेल्जियम की, ये वर्ल्ड का the best product है सिलिकॉन का, और ये सिलिकॉन मार्केट में मिलेगा, तो ये अच्छा प्रोडक्ट है। और एक एम एल से सिर्फ लेना है, तीस दिन पे एक एम एल से सिलिकॉन आपने ले लिया, then आपको उसके साथ में मिलाना है Boratech MO. Boratech MO ये भी स्पेन का प्रोडक्ट है, बायोराइजन करके कंपनी, इस कंपनी का प्रोडक्ट है। ये दोनों एक साथ में ले लेने का। और फोर्टियथ डे, फोर्टियथ डे पहले जो आपका साठ दिन लेने वाला था, अभी फोर्टी फाइव डेज में हार्वेस्ट करना है। पहले मैं बोला था कि फोर्टी फिफ्थ डे पे ये Spray करना है, लेकिन अभी फोर्टी फिफ्थ डे पे हमें लगाना है, क्योंकि जल्दी निकालना है आपको ओनियन, क्योंकि आगे आपका धूप बहुत ज्यादा बढ़ेगी हार्वेस्टिंग के टाइम, और अगर आपका हार्वेस्टिंग मई में जाता है तो अनसीजनल रेन आने के चांसेस बहुत ज्यादा होता है। और ये आपका ओनियन खेत में मिनिमम 21 दिन तक वो जो अपन हीप करके रखते हैं और उसके ऊपर उसके पत्ते डाल के कलर बढ़िया आता है, सूखता है, ताकि उसका सेल्फ लाइफ जो आपका स्टोरेज में है वो बढ़ता है। इसीलिए ये फोर्टियथ डे के ऊपर जो Spray आपको करना है उसके अंदर भी Silamol आपको लेना है और उसके साथ में जीरो बावन चौंतीस या जीरो उनपचास बत्तीस ये ऐड करना है आपको। ये दोनों एक साथ में, इसके अंदर दोनों भी Spray में अगर आपको कोई इंसेक्टिसाइड लेना है, फंजीसाइड लेना है तो आप ले सकते हो, कॉम्पेटेबल है, कोई दिक्कत नहीं है, तो वो भी आपको करना है। तो ये दो Spray आपको करना है ताकि आपका सीडलिंग जल्दी आ जाए, जल्दी पैंतालीस दिन पे, फोर्टी फिफ्थ डे पे आपका सीडलिंग तैयार होना चाहिए, तब जाके आपको आगे दिन मिलेंगे उसको खेत में सुखाने के लिए और स्टोरेज आपका अच्छा होने के लिए। देखिए अगर आप जितना लेट करोगे अभी उतना चांसेस ज्यादा रहेगा बारिश की वजह से आपको जल्दी जल्दी हार्वेस्टिंग करना और स्टोरेज में डालना, और जल्दी हार्वेस्टिंग और जल्दी स्टोरेज में डालोगे बिना सूखा ओनियन, वो आपको कीपिंग क्वालिटी नहीं देगा, स्टोरेज का क्वालिटी नहीं देगा, वो सड़ेगा जल्दी। और कभी-कभी अनफॉर्चुनेटली बारिश भी आ जाती है इसी टाइम पे, अपना जो भी पत्ते उसके पत्ते मुड़ना चालू हो जाता है, उसी टाइम अगर बारिश आएगी तो मैं हमेशा बोलता हूं बेच दीजिए जो भी रेट आज मिल रहा है, ये रखिए मत। ये आपका अगर उसके अंदर पानी गया हुआ है तो ये स्टोरेज में जाएगा तो पूरा का पूरा एक महीने में सड़ना चालू हो जाता है, तो ये अभी बेच दीजिए, वेट लॉस भी होगा और सड़ेगा तो आपका क्वांटिटी भी कम हो जाएगा। तो ये नहीं होना चाहिए, इसके लिए आपको ये बिल्कुल, अ, बेचना आ, आ, एक प्रॉफिटेबल डील हो सकती है, ये आपको करना है। तो अभी मैं बात कर रहा था कि पाँच गुंठा में एक एकड़ का सीड सीडलिंग तैयार करिए। मतलब दो केजी अगर सीड आपको डालना है, दो केजी में एक एकड़ आराम से हो जाता है। आपका वो साढ़े तीन केजी का, चार केजी का वो छोड़ दीजिए अभी। मेथड ही हमें बदलनी है। एक तो आप ये उज्जवल का जो मैंने दिखाया था वो कर लीजिए, या फिर एसपी एग्रो का जो मैनुअल मशीन है उसका इस्तेमाल करिए। मैं बैल का भी नहीं बोलता हूं, मैं ट्रैक्टर का भी नहीं बोलता हूं, वो कंपनी मेरे ऊपर कुछ बोलेगी तो वो बात की बात है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ऐसा है जहां पे बैल के पैर पड़ते हैं वहां पे जर्मिनेशन नहीं होता है, और जहां पे ट्रैक्टर के पहिए चलते हैं वहां पे जर्मिनेशन हैम्पर होता है। अरे करना ही कितना है, दस एकड़ भी अगर आपको ओनियन करना है तो एक एकड़ में आपको खींचना पड़ेगा, और वो बिल्कुल आसान है, थकता नहीं है आदमी। और जितना स्पीड से आप चलोगे उतना जल्दी वो सीड उठाता है और डालता रहता है। और ये जो उसका जो पीछे जो गली बन जाती है वो गली में वो सीड आके वो स्प्रेड करता है। मतलब एक कैलकुलेशन होता है कि यहाँ पे आपने सीड डालना चालू किया एक मीटर लेंथ में, ये जो रनिंग मीटर है, एक मीटर लेंथ में आपका 150 से लेके एक सौ वन सेवेंटी फाइव, पचहत्तर, हंड्रेड एंड फिफ्टी से लेके हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव सीड्स आपके जाना चाहिए। लेकिन एक, एक लाइन में नहीं जाएगा, वो ऐसे स्प्रेड करके जाएगा, स्प्रेड करके जाएगा। तो ये पांच इंच का है तो एक इंच इसके अंदर चला गया तो आपको बीच में चार इंच जगह मिलेगी, चार इंच जगह मिलेगी। क्लियर? तो ये चार इंच में आप ड्रेंचिंग कर सकते हो, वीडिंग आसानी से कर सकते हो, और आपका जो सीडलिंग है वो भी मोटा होगा, वो भी मोटा होगा। और मैंने पहले आपको बोला है कि ये जब आप उखाड़ेंगे तब इजी हो जाएगा, वीडिंग के लिए इजी होगा। और अनफॉर्चुनेटली अगर आपके यहाँ पे विल्टिंग आने की कोई समस्या है, इसके लिए तो पहले वीडियो में मैंने बोला था, जहां पे आपका पहला ओनियन था, प्याज था, या पहले आपका सीडलिंग लास्ट ईयर वहीं पे डाला था, वहीं पे आपको नहीं डालना है ताकि विल्टिंग आपकी नहीं आएगी। हर साल नए एरिया में सीडलिंग डाली है तो ये आपका विल्टिंग नहीं आएगा। अगर आपने किया है तो आप ड्रेंचिंग करिए विल्ट के लिए। इसका वीडियो बहुत जल्दी लेके आऊंगा मैं, नेक्स्ट वीडियो उसका ही रहेगा ताकि आपका सीडलिंग बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों ये जो सीडलिंग डालने का विधि जो मैंने अभी आपको बोला है, ये इतना लंबा वीडियो हुआ है लेकिन बहुत ही इंफॉर्मेटिव था और ये सबके लिए जरूरी है, सबके लिए जरूरी, इसलिए मैंने इतना डिटेल में बात किया है। थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, थोड़ा चेंज करना पड़ेगा हमें। जो भी हमारे पिताजी दादाजी जो भी चल रहा था वो नहीं करना है, थोड़ा सा मैकेनाइजेशन की तरफ जाना पड़ेगा।
जो भी हमें ट्रांसप्लांटिंग करना है वो भी मैन्युअली नहीं करना है, उसके लिए भी अभी मशीन आया है, उसका भी वीडियो आगे आएगा, वो भी आपको देखना है, वो भी आपको देखना है। तो ये सभी चीजें आपके लिए। और मैंने कितनी बार बोला था कि जब तक बारिश नहीं खुलता है तब तक सीडलिंग मत डालिए, आपका विल्टिंग बहुत ज्यादा आएगा और स्प्रिंग का डिजीज आएगा। कितने लोगों ने नहीं सुना और डाल दिया, और डालने के बाद आज परेशान है, मेरा इतना केजी सीड खराब हुआ, मेरा इतना केजी सीडलिंग्स खराब हुआ। ये नहीं होना चाहिए। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। जरूर लाइक करना, शेयर करना बाकी किसानों को भी, और चैनल अभी तक भी अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और कमेंट में लिखिए आपका ट्रांसप्लांटिंग का डेट क्या रहेगा। कमेंट में लिखिए कि आपने किस मेथड का इस्तेमाल किया है सीडलिंग डालने के लिए, ताकि मुझे भी पता चलेगा। और कमेंट में यह भी लिखना कि मैंने इस्तेमाल किया था, आपने जो बोला था वो मेथड और मुझे यह बेनिफिट हुआ, तो अच्छा रहेगा। क्योंकि लाइन सीडिंग ये सबसे बढ़िया मेथड है, वो आप उज्जवल का वो जो है वो इस्तेमाल करिए, या फिर एसपी एग्रो का जो मैकेनाइज मशीन है, अपन मैन पावर जो खींचता है वो इस्तेमाल करिए, जो फोटो के अंदर आपको दिख रहा है वो इस्तेमाल करिए, लेकिन ये मेथड को जरूर आपको इम्प्लीमेंट करना है। Thank you so much, last तक बने रहने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.